Hello friends, Barbie village lifestyle में आप सभी का स्वागत है।
हे भगवान, आजकल के युवाओं को क्या हो गया है, मेरे तो कुछ समझ में ही नहीं आ रहा है।
क्या हुआ Amit, क्यों इतना चिल्ला रहे हो सुबह सुबह?
अरे मम्मी, अब क्या ही बताऊं आपको।
बता तो सही Amit, हुआ क्या?
आजकल के युवा पढ़ने लिखने पर ध्यान ही नहीं देते हैं, दिन रात फोन ही चलाते रहते हैं और बस रील और चैटिंग ही देखते रहते हैं। एक लड़की रील बनाने के लिए छत से कूद गई।
Amit बेटा, अब क्या ही कहें, आजकल के बच्चे माता पिता की बात तो सुनते ही नहीं हैं और कुछ बोल दो तो मुंह और फुला लेते हैं। ऑनलाइन क्लासेस के टाइम फ़ोन क्या दे दिया इनको, अब तो ये फ़ोन देने का नाम ही नहीं लेते हैं, पूरे दिन इंस्टाग्राम फेसबुक में ही लगे रहते हैं।
हाँ मम्मी, बात तो आप बिल्कुल सही कह रही हो, ये ऑनलाइन वॉनलाइन का चक्कर बहुत खराब होता है।
बेटा ये सब बातें छोड़, मैं जरा गीता के घर जा रही हूँ, गाय को चारा डाल देना तुम।
ठीक है मम्मी जाओ, लेकिन ज़्यादा बातों में मत लग जाना और जल्दी ही आ जाना, मैं चारा तो डाल ही दूंगा।
चलो अब जाकर देखती हूँ, अगर गीता घर पर होगी तो सही है, वरना उसको मिलने के लिए मुझे संजय की दुकान पर जाना पड़ेगा। हाँ Amit जी सुन रही हूँ।
आज कौन सी सब्जी बना रखी है तुमने?
आज दाल मखनी बनाई है मैंने, आपको पसंद है ना?
हाँ मुझे पसंद तो है, लेकिन तुम्हें पैसे वैसे चाहिए क्या जब मक्खन दाल में भी लगाने लगी हो? <laughs>
मैंने तो इसलिए दाल मखनी बनाई थी, आपको पसंद है और आप उस पर भी मजाक बना रहे हैं। मुझे नहीं चाहिए पैसे वैसे।
अच्छा अब एक काम करो, खाना ले आओ, मैं खाकर थोड़ा काम पर लग जाऊं।
अच्छा थोड़ी देर रुक जाओ, बस Anshu को दूध पिलाकर खाना देती हूँ आपको।
ठीक है, तुम दूध पिला लो आराम से, तब तक मैं इंतजार करता हूँ।
तभी Tannu और tanvi कमरे से तैयार होकर बाहर आती हैं। Tannu आज तो मजा ही आएगा, काफी जगह घूमने को मिलेगा हमको। <laughs>
क्या हो गया तुम दोनों को, कहाँ जा रही हो तैयार होकर और इतना हंस क्यों रही हो?
पापा हम दोनों Picnic जा रहे हैं, हम दोनों को हजार रुपए दे दो।
क्या कितने रुपए कहा Tannu?
पापा एक हजार रुपए कहा मैंने।
तुम दोनों को पता है ना घर का मालिक कौन है?
हाँ पापा, दादाजी हैं घर के मालिक।
तो फिर तुम दोनों उन्हीं से जाकर पैसे मांगो। और वैसे भी मैं तो Picnic को बेकार ही मानता हूँ, बच्चों को बिगाड़ने का तरीका है। Picnic वगैरह घूमने से खामखा पैसे की बर्बादी होती है, इससे अच्छा तो कोई Tution वूशन लगा लो, पास ही हो जाओगी तुम दोनों।
तो पापा आप हमें पैसे नहीं दे सकते क्या?
बेटा पहली बात तो इतने पैसे घर में है ही नहीं, निकालने के लिए बैंक ही जाना पड़ेगा। और तुम अकड़ क्यों रही हो? अरे भाई क्या बातें चल रही हैं तुम सबकी, और तुम दोनों अभी तक कॉलेज क्यों नहीं गई? पापा ये लोग Picnic जा रहे हैं तो हमें जाने दो, इसमें क्या बात है। तो पापा मैंने कहाँ रोका, ये दोनों पैसे मांग रही हैं तो दे दो ना दोनों को बीस बीस रुपए, क्यों परेशान कर रहे हो बच्चों को? लेकिन पापा बीस रुपए नहीं, दोनों हजार हजार रुपए मांग रही हैं। क्या इतने पैसे?
अरे इतने पैसे तो घर में है ही नहीं बेटी। बेटा तुम्हें तो पता ही है ना, हम लोग किसान हैं और गांव में आए दिन चोरी भी होती रहती है। अगर ज्यादा पैसे घर में रखेंगे तो चोरी हो जाएंगे। और वैसे भी तुम लोगों को तो पता ही है उस दिन डाकू आ गए थे। वो तो शुक्र है Tannu ने पुलिस को फोन करके बुला लिया, नहीं तो डाकू बंदूक की नोक पर पूरा घर लूट जाते।
लेकिन दादाजी वो सब छोड़ो, हमें Picnic जाना है। तभी Anshu को दूध पिलाकर babita आंगन में आ जाती है। तुम लोगों को अगर Picnic जाना है तो खुद कमाओ, इस महंगाई के जमाने में तुम्हें कॉलेज पढ़ा रहे हैं, बस इतना ही बहुत है। और वैसे भी तुम दोनों बारहवीं पास हो, पता भी है तुम्हें पच्चीस हजार रुपए लगे हैं तुम्हारे एडमिशन के, लेकिन तुम दोनों पढ़ाई को बिल्कुल भी सीरियस नहीं लेती हो। तुम्हें तो ऐसा लगता है पैसा पेड़ पे उगता है। मम्मी हमें फालतू का लेक्चर मत दो, बस ये बताओ आप हमें पैसे दोगे या नहीं?
Tannu tanvi मना किसने किया है, लेकिन पैसे निकालने के लिए मार्केट जाना होगा, फिर वहां से बैंक से निकाल कर दे दूंगा।
Tannu रहने दे, अब कुछ मत बोल, ये लोग तो चिल्लाते ही रहेंगे। आज से हम दोनों अपना खर्चा खुद उठाएंगे।
अब ये तो बता दो ऐसा क्या करने वाले हो तुम दोनों? Tannu tanvi तुम दोनों नाराज मत हो, चलो बाजार, मैं तुम्हें बैंक से पैसे निकाल कर दे देता हूँ।
दादा आप अपने पैसे अपने पास ही रखो। हाँ दादा अब नहीं चाहिए आपके पैसे, चल Tannu चल यहाँ से। दोनों गुस्सा होकर आंगन में कुर्सी डालकर बैठ जाती हैं। Tannu गुस्से में तो हमने बहुत बड़ी बड़ी बातें बोल दी, लेकिन अब क्या करेंगे? इस गांव में खेती करने के और गोबर उठाने के अलावा तो कोई काम भी नहीं है, फिर हम दोनों क्या करेंगे? tanvi थोड़ा सा मुझे सोचने दे, दिमाग मत खा मेरा। दोनों आंगन में बैठकर मनी मन में सोचने लगती हैं। तभी राजकुमार दादा पैसे लेकर आ जाते हैं।
चलो अब इनको पैसे दे ही देता हूँ, नाराज ही हो गई दोनों। ये लो Tannu tanvi पैसे, और अब Picnic जाओ, और आगे से मुझे पहले ही बता देना कि दादा मुझे इतने पैसे चाहिए, ताकि मैं एक दिन पहले ही बैंक से जाकर पैसे निकाल लूं।
दादा आप जाइए, हमें Picnic नहीं जाना अब। प्लीज दादा अभी मूड ऑफ है, जाओ ना यहाँ से।
ठीक है बच्चों मैं जाता हूँ, जैसे ही तुम्हारा मूड ठीक हो बता देना। मुझे पहले ही इन दोनों को पैसे दे देने चाहिए थे, ये दोनों तो नाराज ही हो गई। छोड़ो ना पापा, नया खून है, अभी इन दोनों को हमारी बातें समझ नहीं आएंगी, बड़े होते होते समझ जाएंगी दोनों। हाँ Amit तुम सही कह रहे हो। बहू खाना ले आओ अब।
लाती हूँ पापा जी। babita जल्दी जल्दी खाना निकाल लेती है और खाना टेबल पर लाकर रख देती है।
Tannu tanvi गुस्सा थूक दो और आकर खाना खा लो, दाल मखनी बनाई है तुम्हारी मम्मी ने।
दादा हमें खाना नहीं खाना, चाहे कुछ भी बनाया हो। पापा जी रहने दो, जब इन दोनों को भूख लगेगी ना अपने आप ही खाना निकाल कर खा लेंगी।
हाँ babita तुम बिल्कुल सही कह रही हो।
tanvi मेरे पास ना एक आइडिया है, क्यों ना हम दोनों मिलकर Tution पढ़ाना शुरू करें। और वैसे भी गांव में छोटे बच्चों का Tution तो है भी नहीं, हम पढ़ाएंगे तो कमाई भी अच्छी होगी। यार आइडिया तो मस्त है, लेकिन बच्चे कैसे आएंगे हमारे पास? हम दोनों एक काम करते हैं, एक बोर्ड बनाकर बाहर टांग देते हैं, Tannu Tanvi coaching centre. यहाँ पर पहली से पांचवी तक के बच्चों को पढ़ाया जाता है। बोर्ड पर ऐसा लिखकर टांग देते हैं, फिर बच्चे पढ़कर अपने आप आएंगे। Tannu ये आइडिया तो बहुत ही मजेदार है, ये काम शुरू करने में तो पैसा भी नहीं लगेगा ज्यादा। फिर लेकर आ जल्दी से चार्ट पेपर, मैं अभी लिख कर टांग देती हूँ। Tannu मैं जल्दी से चार्ट पेपर लेके आती हूँ, तू बस जल्दी से लिख दियो। tanvi कमरे के अंदर चार्ट पेपर और पेन लेने चली जाती है और चार्ट पेपर और पेन लेकर आ जाती है। ये ले Tannu, अब जल्दी से लिख दे। हाँ tanvi, अब जल्दी से लिख देती हूँ, फिर इस चार्ट को दीवार पर चिपका देंगे टेप से। ठीक है, अब जल्दी से लिख भी। और फिर Tannu अपने Coaching का नाम लिखने लगती है। और फिर तभी Damyanti गीता के यहाँ से आ जाती है। आज आपको बहुत ही जल्दी भूख लग गई।
हाँ भूख लग रही थी तभी तो खा रहा हूँ, आज घर पर था तो जल्दी खा लिया।
अच्छा वो सब तो ठीक है, ये दोनों महारानियाँ क्या कर रही हैं, अभी तक Picnic नहीं गई?
अरे Damyanti कुछ मत कहो उनके बारे में, आज दोनों बहुत ही ज्यादा गुस्से में हैं।
लेकिन दोनों गुस्सा किस बात पर हैं ये तो बताओ।
मम्मी आप खुद ही जाकर पूछ लो, फिर आपको भी पता चल जाएगा।
कुछ ना कुछ तो जरूर कहा होगा तुम सब ने, चलो चलकर खुद ही पूछ लेती हूँ। Tannu tanvi Picnic क्यों नहीं गए तुम दोनों? दादी अभी हम कुछ जरूरी काम कर रहे हैं, आप जाओ यहाँ से, हम बाद में बात करते हैं आपसे। ठीक है कोई नहीं। सच में इन लोगों का तो मूड खराब है, बात भी नहीं कर रही है सीधे मुंह।
क्या कहा इन दोनों ने तुमको?
कि ये ही कहा उन दोनों ने, दादी आप जाओ और मैं आ गई। तभी Tannu और tanvi हाथ में चार्ट पेपर लेकर बाहर जाती हैं।
अरे अब ये दोनों क्या करने जा रही हैं?
अभी पता चल जाएगा आप सबको। चल tanvi जल्दी से चार्ट पेपर लगा देते हैं और आज से शुरुआत कर देते हैं। इसी दीवार पर चिपका देते हैं, यहाँ से आने जाने वाले लोगों को दिखाई भी देगा। हाँ Tannu अब जल्दी से चिपका दे। Tannu दीवार पर चार्ट पेपर चिपकाने लगती है। लगता है दोनों पागल हो गई हैं।
मुझे भी यही लगता है, बाहर पता नहीं क्या करने गई हैं दोनों। चलो चलकर सब देखते हैं।
फिर घर के सभी लोग Tannu tanvi को देखने के लिए बाहर आने लगते हैं।
अरे वाह, Tannu tanvi coaching centre, मौज कर दी बेटा तुमने तो। Tution तो खोल लिया लेकिन बच्चे कहाँ से आएंगे?
पापा जब Coaching खोल लिया तो बच्चे भी आ ही जाएंगे, और वैसे भी आप सबको हमारी चिंता करने की जरूरत नहीं है, अब हम दोनों अपना खर्चा खुद ही निकाल लेंगे। Tannu tanvi ये हुई ना बात, इसे कहते हैं पढ़ाई के साथ साथ कमाई। सभी लोग Tannu tanvi के Tution का बोर्ड देखकर आंगन में आकर बैठ जाते हैं। तभी वहां से एक औरत अपनी बेटी को लेकर जा रही होती है। Tannu tanvi coaching centre, यहाँ पर पहली कक्षा से पांचवी तक के बच्चों को पढ़ाया जाता है। अरे वाह, रितिका का नाम इसी Coaching में लिखवा देती हूँ। वो औरत सबको आंगन में बैठा हुआ देखकर Tution के लिए पूछने चली जाती है। चलो इन्हीं लोगों से पूछ लेती हूँ कि Coaching centre कहाँ है। आप मुझे बता सकते हो ये Tannu tanvi coaching centre कहाँ पर है? Yes ma'am, I am Tannu.
She is my sister Tanvi. Of you are how hour ago we started coaching. अरे वाह, आप तो इंग्लिश बोल रही हो, फिर तो मेरी बेटी का नाम लिख ही लो, इसे भी इंग्लिश सिखा देना अपनी तरह। रितिका बेटी, दीदी को नमस्ते बोलो। नमस्ते tanvi मैडम। नमस्ते Tannu मैडम। रितिका, आप हम दोनों को दीदी बोलना। ठीक है दीदी, मैं आपको दीदी बोलूंगी। तो आप मुझे बता दो मैं रितिका को किस टाइम Coaching भेजूं? हम दोनों चार बजे के बाद कॉलेज से आ जाती हैं, आप चार बजे के बाद कभी भी Tution भेज सकती हो। ठीक है Tannu, आप मुझे इसकी फीस बता दो, फिर मैं इसको कल से भेज दूंगी। अभी आप सिर्फ इसके दो सौ रुपये दे देना, आप फर्स्ट कस्टमर हो इसलिए मैं कम बता रही हूँ। ठीक है, फिर मैं इसको कल से चार बजे के बाद भेज दूंगी। चलो रितिका। दोस्तों, ऐसी ही वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें एंड वीडियो को लाइक करें एंड ऐसे ही हमारे चैनल पर बने रहें। Thanks for watching this video.